Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो के अंदर हम दो ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि लॉन्ग टर्म में आप लोगों को बहुत अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकते हैं। इन स्टॉक्स में पूरा पोटेंशियल है कि ये आप लोगों का अमाउंट डबल कर सकते हैं। तो कौन से स्टॉक रहने वाले हैं और बाइंग लेवल्स क्या रहने वाले हैं वो हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। उससे पहले चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिलेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट स्टॉक को डिस्कस करने से पहले आ, मैंने TELEGRAM CHANNEL पर न्यू चैनल बनाया है stockmoney चैनल करके, और यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, डिफरेंट डिफरेंट चार्ट स्टडीज आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, जिससे आप लोगों को आइडिया लगेगा कौन से स्टॉक में वैल्यू बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, किस स्टॉक में हमें पोजीशन बनाना चाहिए। तो इस चैनल को आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। यहां से ही ज्वाइन कीजिएगा, किसी और लिंक से ज्वाइन मत कीजिएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर लिंक दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करके इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं यहाँ पर मैंने आप लोगों के साथ क्या क्या अभी तक शेयर किया है। तो kotakbank का मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। kotakbank के रिवर्सल हिस्ट्री देखिए, यहाँ पर रिवर्स हुआ, यहाँ पर रिवर्स हुआ, यहाँ पर रिवर्स, यहाँ पर रिवर्स, यहाँ पर रिवर्स, यहाँ पर रिवर्स, यहाँ पर रिवर्स। तो kotakbank अभी एक बहुत बढ़िया बाइंग अपॉर्चुनिटी बना रहा है। यहां से अगर आप लोग बाय करोगे तो kotakbank में ऑलमोस्ट आप लोगों को बस पेशेंस रखना है, होल्डिंग पावर होना चाहिए, रिटर्न यहां से बनना तय है। तो रिटर्न बहुत अच्छा बन सकता है kotakbank में। इनफैक्ट आप लोगों को पूरे प्राइवेट सेक्टर बैंक में अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। ज्यादा डर लगता है तो बैंक बीज है, लेकिन बैंक बीज में क्या होगा, पीएसयू बैंक भी कंसिडर हो जाएंगे। पीएसयू बैंक ऑलमोस्ट अपना ऑलमोस्ट सारे के सारे पीएसयू बैंक हाई बना चुके हैं, तो अभी प्राइवेट बैंक में अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी बनेगी, तो आप लोगों को उन पर ध्यान देना है, अपने वॉच लिस्ट में डालकर रखना है प्राइवेट बैंक्स को। इसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ मार्केट आवर्स में शेयर किया था IT sector का चार्ट, और IT sector में देखिए अभी एक सपोर्ट पर आने वाला है, ये भी एक अच्छा खासा फॉल है। लेकिन अब आप लोग क्या कर सकते हैं, पूरे IT sector में किस तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। I T बीस करके ई टी एफ होता है, उसको पार्ट्स में बाय करना स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैक्सिमम चांसेस है कि I T के स्टॉक्स आप लोगों को रिटर्न देना स्टार्ट कर देंगे। तो I T भी सबसे सेफ तरीका है। देखिए I T sector में अभी भी डाउट चल रहा है, तो इससे अच्छा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट ना करके हम लोग ई टी एफ में जा सकते हैं, जिससे क्या होगा, पूरे सेक्टर में हमारा पैसा लगेगा, जिससे होगा क्या, जब मार्केट में ज्यादा फॉल आता है तो I T बीस ज्यादा नहीं गिरेगा। और I T बीस का बाय करने का सबसे बड़ा एडवांटेज एडवांटेज, कोई कंपनी अगर डिफॉल्टर भी होती है तो ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है, because पूरे सेक्टर को इन दी एंड क्या होना है, ऊपर आना ही है, तो अच्छा रिटर्न बन सकता है, बस पेशेंस चाहिए होगा।
चलिए अब स्टार्ट करते हैं, हम स्टॉक के बारे में डिस्कस करते हैं और बाइंग लेवल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। पहला जो स्टॉक होने वाला है हमारा वो है muthootfinance लिमिटेड का। और muthootfinance लिमिटेड का अगर देखा जाए तो गोल्ड लोन प्रोवाइडर ये कंपनी होने वाली है। आज के अगर करंट प्राइस की बात करते तो वन ज़ीरो सिक्स थ्री पर है। मार्केट कैप की बात करें तो forty two thousand six hundred seventy three crore का है। मिड कैप की कंपनी है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करते हैं तो फोर्टीन पॉइंट टू परसेंटेज का है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स परसेंटेज का है। Promoter holding more than seventy percentage की है। एक भी शेयर प्लेज नहीं है, यानी कि गिरवी नहीं है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो, इनका काम है लोन प्रोवाइड करना, इसलिए डेप्ट टू इक्विटी रेशियो हमेशा आप लोगों को वन से ज्यादा दिखेगा तो ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है। डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छा है, फेस वैल्यू टेन की कंपनी है और प्रॉफिट अगर देखा जाए प्रीवियस ट्वेल्व मंथ के अंदर तो three thousand seven hundred eighty five crore का है। तो बहुत ही अच्छा इसका फंडामेंटल पैरामीटर नजर आ रहे हैं। लेकिन इसमें करेक्शन क्यों आ रहा है? रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा है इस स्टॉक का, इसलिए आ रहा है। और मार्केट सिनारियो ही ऐसा बना हुआ है, अभी किसी भी स्टॉक में कोई भी बैड न्यूज आता है, अगर कोविड से रिलेटेड भी या कुछ भी हो गया इन्फ्लेशन से रिलेटेड, तो ये वाले स्टॉक ज्यादा नीचे गिर जाते हैं। लेकिन हमें डरना नहीं है because company का बिजनेस बहुत अच्छा है और मार्केट लीडर है अपने सेक्टर में, तो अच्छा रिटर्न आप लोगों को लॉन्गर टर्म में इसमें मिल सकता है। अभी चार्ट पर चलते हैं, किस रेंज में ट्रेड कर रहा है और कहां पर आप लोगों को बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वो पूरा डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। muthootfinance के चार्ट पर जब हम आते हैं तो सबसे पहले देखिए ये स्टॉक यहां से रिवर्स करने का बार बार कोशिश कर रहा है और ये वाला लेवल है आप लोगों के लिए, लेवल नोट डाउन कीजिएगा वन ज़ीरो फोर ज़ीरो का। एक हज़ार चालीस के बाद से ये स्टॉक बार बार रिवर्स करने का कोशिश कर रहा है और ऊपर की तरफ एक हज़ार अस्सी और एक हज़ार एक सौ दस है तो मैं एक हज़ार एक सौ दस यहां पर ये वाली रेंज बन रही है। इस रेंज के अंदर ही स्टॉक घूम रहा है। जब भी इसके ऊपर चला जाएगा इजीली आप लोगों को ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज का लेवल नजर आने वाला है। इनफैक्ट उससे पहले एक इलेवन फिफ्टी के आसपास में रेजिस्टेंस बनेगा, उससे ऊपर अगर जाता है उससे ऊपर अगर जाता है तो फिर आप लोगों को बड़े बड़े मूव देखने को बज, इसके अंदर muthootfinance के अंदर मिलेंगे। तो muthootfinance में क्या करना है, अभी कहाँ चल रहा है वन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो पर, तो पहली बाइंग वन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो पर भी लगा सकते हैं, या फिर आप लोगों को वापस से muthootfinance के अंदर करेक्शन मिलता है तो वन ज़ीरो फोर ज़ीरो आप लोगों का पहला एंट्री रहना चाहिए। उसके नीचे अगर जाता है तो एक हज़ार पंद्रह पे बाय आप लोग मत कीजिएगा, नाइन सेवेंटी या नाइन एटी का जो रेंज है वो एक बेस्ट रेंज रहने वाली है। ऑलरेडी देखिए muthootfinance आर एस आई का लेवल नीचे चल रहा है चालीस के आसपास यहाँ पर, तो यहाँ से मैक्सिमम चांसेस है एक एक हज़ार एक सौ दस का हाई लगा कर आए, लेकिन यहाँ पर एक हज़ार अस्सी तोड़ना पड़ेगा। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ शॉर्ट टर्म में अगर आप लोग यहाँ से भी बाय करके रखते एक हज़ार एक सौ दस तक भी गया तो यहाँ पर इजीली आप लोगों के साथ चार से पांच परसेंटेज का रिटर्न पोटेंशियल है। और उसके बाद अगर ब्रेकआउट आता है तो देखिए आप लोगों के लिए कितना रिटर्न है, almost ten to twelve percent, जो कि थ्री मंथ में भी मिलता है, तो ज्यादा खराब रिटर्न नहीं है। और लॉन्गर टर्म में ये स्टॉक टू थाउजेंड प्लस जा सकता है अगर तीन साल का व्यू है आप लोगों का, तो बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, करंट प्राइस पर एंट्री कर सकते हैं। और एक हज़ार चालीस पर आ जाए तो बिल्कुल भी मौका मत छोड़िएगा। एक हज़ार एक सौ दस और एक हज़ार एक सौ पचास के ऊपर जब भी चला जाएगा उसके बाद बहुत बड़े बड़े मूव देखने को आप लोगों को muthootfinance में मिलने वाले हैं। तो होगा क्या, यहाँ पर ब्रेकआउट जब आएगा तब यहाँ पर पीछे पीछे भागेंगे, तो हम लोग पहले ही एंटर कर लेते हैं। अच्छी कंपनी है, अच्छा फंडामेंटल है, अच्छा बिजनेस है, तो यहाँ पर बाय करके रखेंगे तो यहाँ पर ब्रेकआउट पर हमें अपना मनी मैनेज करने का मौका मिलेगा। हो सकता है हम यहाँ पर पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लें और उसके बाद ट्रेल करते जाएं जहां तक ये स्टॉक जाए तो अच्छा रिटर्न बन सकता है। अब नेक्स्ट स्टॉक के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट जो स्टॉक होने वाला है वो है bataindia लिमिटेड का। ये भी अपने सेक्टर में मार्केट लीडर है और मार्केट कैप की बात करते हैं तो इक्कीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करते हैं तो सोलह सौ उनचास रुपीस का है और बावन वीक हाई की बात करते हैं दो हज़ार के ऊपर इसने बावन वीक हाई बनाया था और बावन वीक लो की बात करते हैं तो चौदह एट टू का डिविडेंड ठीक ठाक देता है। फेस वैल्यू फाइव की कंपनी है, प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है, आर ओ सी ही ठीक ठाक है इसका, आर ओ ई भी ठीक ठाक है। तो इस स्टॉक को क्या करना है आप लोगों को, लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में नहीं डालना है। लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में नहीं डालना है। इस स्टॉक में क्या करना है, जब भी ऊपर एक स्विंग हाई लगता है प्रॉफिट बुकिंग करनी है, वापस से नीचे जाए, स्विंग ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी ज्यादा ढूंढना है। आप लोग अच्छे तरीके से अगर स्विंग लो का एडवांटेज उठाते हैं तो अच्छा रिटर्न इस स्टॉक में बन सकता है। अब चलते हैं चार्ट पर। चार्ट पर लेवल्स को देखेंगे। देखिए मैं आप लोगों को हमेशा Stocks के साथ लेवल्स भी बताता हूं। Stocks का नाम कोई भी बता सकता है, लेकिन कहां पर आप लोगों को अच्छी अपॉर्चुनिटी बन रही है वो भी तो पता होना चाहिए। केवल स्टॉक के नाम से क्या होगा, हम स्टॉक मार्केट में पैसा बनाने आए हैं और पैसा कब बनेगा, तब स्टॉक को ऑलमोस्ट लो के पास में या फिर सपोर्ट के आसपास में या जब भी वैल्यू बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रही है वहां पर पिक करेंगे तभी बनेगा ना पैसा। तो अब आप लोग देखिए, यहां पर देखिए प्राइस ने लो बनाया, आर एस आई ने भी लो बनाया। इस लो को यहाँ पर देखिए bataindia ने तोड़ दिया, लेकिन यहाँ पर आर एस आई ने लो नहीं बनाया, तो यहाँ पर एक तरीके से डाइवर्जेंस फॉर्म हो रहा है। तो ये क्लियर इंडिकेशन है कि bataindia के अंदर कहीं ना कहीं अब बॉटम बनने वाला है। तो करंट प्राइस से अगर आप लोग पिक करते हैं तो यहाँ से सेवनटीन सेवेंटी सेवनटीन नाइंटी फाइव का टारगेट रहने वाला है पहला। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्लियर कट। और लॉन्ग टर्म का अगर व्यू है तो आप लोगों को ये स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई दिखा सकता है। तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक के अंदर बनी है, मैं आप लोगों को बताता हूं। यहां से अगर करंट प्राइस से बाई किया जाए तो सीधा सीधा दस परसेंटेज का मोमेंटम है, और अगर लगभग छह महीने का व्यू है तो ट्वेंटी परसेंटेज का मूव दिखा रहा है, और अगर वहां आता है तो फिर ये अपना एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट जनरेट करेगा और वहां से ये स्टॉक वापस से टू थाउजेंड प्लस आप लोगों को लेवल्स दिखा सकता है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, करंट प्राइस पर bataindia के अंदर एंटर कर सकते हैं। फाइनल डिसीजन लेने से पहले financial advisor को जरूर पूछ लीजिएगा। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching this video. और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को।